Chanakya IAS academy में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे मौद्रिक नीति समीक्षा के बारे में जो हाल ही में की गई है। भारतीय रिजर्व बैंक ने द्विमासिक मौद्रिक नीति समीक्षा में रेपो दर में 0.35% की वृद्धि की है। एमपीए की बैठक में शामिल छह सदस्यों में से चार सदस्यों ने repo rate बढ़ाने के पक्ष में वोट किया है और उनका मानना था कि महंगाई के काबू में आने तक ब्याज दरों को ऊपर रखना जरूरी है। एमपीए का लक्ष्य बुनियादी महंगाई को नीचे लाना है और इसकी आगे लगातार समीक्षा की जाएगी। अनुमान है कि अगले 12 महीने तक खुदरा महंगाई दर 4% से ऊपर ही बनी रहेगी। अब हम बात करेंगे कि मौद्रिक नीति समीक्षा में मुख्य बातें क्या थी और मुख्य पक्ष कैसे थे। इसमें रेपो दर 0.35% बढ़ाकर 6.25% हुआ है। चालू वित्त वर्ष के लिए आर्थिक वृद्धि दर का अनुमान 7% से घटाकर 6.8% किया गया है। मुद्रास्फीति मार्च तिमाही में घटकर 6% से नीचे आएगी। चालू वित्त वर्ष में कुल मिलाकर 6.7% रहने का इसका अनुमान है। अर्थव्यवस्था मजबूत बनी हुई है। देश तीव्र आर्थिक वृद्धि दर हासिल करने वाली बड़ी अर्थव्यवस्था बना रहेगा। वैश्विक स्तर पर लंबे समय से जारी तनाव से परिदृश्य के समक्ष सबसे बड़ा जोखिम वैश्विक मंदी और वैश्विक वित्तीय स्थिति का कड़ा होना है। मुद्रास्फीति के खिलाफ अभी कार्रवाई पूरी नहीं हुई है। केंद्रीय बैंक मुद्रास्फीति की उभरती स्थिति पर नजर रखेगा। डॉलर में मजबूती के साथ अन्य उभरती अर्थव्यवस्थाओं के मुकाबले रुपए में उतार चढ़ाव सीमित है। इसके अलावा बैंकों में नकदी की स्थिति अधिशेष स्तर पर है। गैर खाद्य कर्ज अप्रैल नवंबर में बढ़कर 10.6 लाख करोड़ रुपए है। एक साल पहले यह 1.9 लाख करोड़ रुपए था। यूपीआई यानी कि यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस जल्दी ही ग्राहकों को किसी उद्देश्य विशेष के लिए खाते में अपनी राशि को ब्लॉक करने की अनुमति देगा। इस फैसले से आने वाले समय में होम, ऑटो, पर्सनल सभी तरह के लोन महंगे हो जाएंगे। 2022 में repo rate को पांचवीं बार बढ़ाया गया है। इसे इस तरह से बढ़ाने के कारण क्या है? इससे पहले रिजर्व बैंक ने कोरोना काल में कर्ज का बोझ घटाने और आम आदमी को राहत देने के लिए repo rate में बड़ी कटौती की थी। तब repo rate को करीब 2.50% घटाकर 4% कर दिया गया था। कोरोना काल के बाद अब रिजर्व बैंक ने वापस repo rate को बढ़ाना शुरू किया है। इसका सबसे बड़ा कारण महंगाई का दबाव है।
सितंबर 2022 में खुदरा महंगाई की दर 7.4 फीसदी पहुंच गई थी, जो अक्टूबर में थोड़ा घटकर 6.7 फीसदी पर आ गई। यही कारण है कि इस बार repo rate में भी RBI ने पहले के मुकाबले कम वृद्धि की है। अब हम देखेंगे कि मौद्रिक नीति समिति क्या है। एमपीसी RBI का एक सरकार द्वारा गठित निकाय है जो repo rate, reverse repo rate, bank rate आदि जैसे टूल का उपयोग करके देश की मौद्रिक नीति तैयार करने के लिए जिम्मेदार है। एमपीसी में छह सदस्य हैं, तीन सरकार द्वारा नामित और तीन RBI के सदस्य हैं। RBI के गवर्नर समिति के पदेन अध्यक्ष होते हैं। एमपीसी आमतौर पर साल में छह बार मिलती है और प्रत्येक सदस्य का कार्यकाल चार साल का होता है। एमपीसी के फैसले मतदान द्वारा लिए जाते हैं, जहां पर एक साधारण बहुमत यानी कि छह में से चार किसी निर्णय को पारित करने के लिए आवश्यक होता है। RBI अधिनियम 1934 RBI को मौद्रिक नीति निर्णय लेने का अधिकार देता है। एमपीसी बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि एमपीसी द्वारा निर्धारित दरें देश में जमा खातों के साथ साथ ऋणों पर ब्याज दरों को निर्धारित करती हैं। उच्च ब्याज दरों का आम तौर पर मतलब है कि RBI चाहता है कि लोग कम खर्च करें। यह बढ़ते इन्फ्लेशन को नियंत्रित करने के लिए किया जाता है। इन्फ्लेशन गिरने की स्थिति में लोगों को अधिक पैसा खर्च करने के लिए RBI द्वारा ब्याज दरों में कमी की जाती है। कोविड 19 महामारी के बाद से RBI और दुनिया भर के अन्य केंद्रीय बैंकों द्वारा इस रुख का पालन किया जा रहा है। मौद्रिक नीति समीक्षा में जिन दरों की बात की जाती है, अब हम उनके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले देखते हैं repo rate क्या है। repo rate का मतलब है रिजर्व बैंक द्वारा अन्य बैंकों को दिए जाने वाले कर्ज की दर। बैंक इस चार्ज से अपने ग्राहकों को लोन प्रदान करता है। repo rate कम होने का अर्थ है ग्राहक अब कम दामों में भी होम लोन और व्हीकल लोन जैसे लोन के कर्ज के दर सस्ते हो जाएंगे। दूसरी तरफ reverse repo rate का अर्थ है जिस पर बैंकों को उनकी ओर से RBI में जमा धन पर ब्याज मिलता है। reverse repo rate बाजारों में नकदी की लिक्विडिटी को नियंत्रित करता है। RBI reverse repo rate बढ़ा देता है ताकि बैंक ज़्यादा ब्याज कमाने के लिए अपनी रकम को उसके पास जमा करा दें। सीआरआर की बात करें तो सीआरआर का अर्थ है उस धन से है जो हर बैंक अपनी कुल नकदी का कुछ हिस्सा रिजर्व बैंक के पास रखता है। कैश रिजर्व रेशो का अर्थ उस धन से है जो हर बैंक अपनी कुल नकदी का कुछ हिस्सा रिजर्व बैंक के पास रखता है। इसी तरह से एसएलआर नकदी के लिक्विडिटी को कंट्रोल में रखने के लिए एसएलआर का इस्तेमाल किया जाता है। RBI जब ब्याज दरों में बदलाव किए बगैर नकदी की लिक्विडिटी कम करना चाहता है तो वह सीआरआर बढ़ा देता है। इससे बैंकों के पास लोन देने के लिए कम रकम बचती है। इसके साथ ही मौद्रिक नीति समीक्षा से जुड़े हर पहलू पे हमने बात कर ली है। आज का हमारा टॉपिक यहीं पर कंप्लीट होता है। हम कल फिर मिलेंगे नए टॉपिक के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much. Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.